नमस्कार। आज फिर प्रस्तुत है आपके सामने doctor Pawan Gupta, RP stone clinic Panipat से। आज मैं आपके साथ RIRS, laser, Basket और kidney से stone के निकलने के बारे में बात कर रहा हूँ। ये जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये तीन kidney stones हैं kidney के लोअर पोल में, एक छोटा और दो बड़े। ये देखिए, मैंने छोटा stone Basket से पकड़ा है। ये फोर वायर Basket है और इससे छोटा stone पकड़ के मैंने बाहर ही निकाल लिया है। अब ये दो ऊपर वाले बड़े stone हैं जो मैं इनको अपर पोल में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। ये देखिए, एक को कर दिया मैंने ट्रांसफ़र और फिर दूसरा मैं पकड़ के फिर इसको भी ऊपर ट्रांसफ़र कर दूंगा। ये देखिए, ये आ गई आपकी Basket, फोर वायर Basket है ये। इसको stone पकड़ा मैंने और ये ऊपर वाले खाने में डाल दिया, क्योंकि अक्सर मैं laser जो है ऊपर वाले खाने में जाकर ही यूज़ करता हूँ। ये देखिए, अब laser है और इस laser से मैं stone को तोड़ रहा हूँ। चाहे कोई भी laser हो, होल्मियम हो, थुल्मियम हो, पर अपर पोल कैलिक्स में जाके मैं इनको तोड़ता हूँ। अब ये टुकड़े हो गए हैं। अब मैं एक एक टुकड़ा पकड़ के Basket से बाहर निकाल देता हूँ। ये आप देख रहे हैं, फोर वायर Basket ही यूज़ कर रहा हूँ मैं और इस stone को निकाल रहा हूँ बाहर। पीछे क्या रह जाएगा? डेब्रिस, स्मॉल स्टोन्स, बस कुछ डेब्रिस और स्मॉल stone मैं अक्सर सोलह वायर Basket से भी बाहर निकाल देता हूँ। ये देखिए, ये सोलह वायर Basket है और डेब्रिस को बाहर निकाल रही है। ये है RIRS की टेक्निक। इसमें laser इस्तेमाल हुआ, इसमें Basket इस्तेमाल हुई और सिवा डेब्रिस और छोटे फ्रेगमेंट्स पे मैंने कुछ अंदर नहीं छोड़ा है। ये है RIRS technique. मैं आशा करता हूँ कि मैं RIRS के बारे में, laser के बारे में, Basket के बारे में आप लोगों के साथ कुछ नॉलेज शेयर कर सका। धन्यवाद। ग्रेसियास, मर्सी, डेंके, प्रणिपात।